सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
ओम नमः शिवाय। आप सभी बंधुओं को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बंधुओं, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे बहुत ही खास वीडियो में, जो कि बहुत ही मेहनत करके, बहुत ही रिसर्च करके और ज्योतिष शास्त्र के महान ग्रंथों से निकाल कर बनाया गया है, सिर्फ आपके लिए, यानी कि मेष राशि वालों के लिए। बंधुओं, कई बार देखने में आता है कि मेष राशि वालों की जिंदगी में रुपए पैसों को लेकर बहुत सारी परेशानियां होती हैं। उनकी नौकरी में, उनके व्यवसाय में बहुत सारी परेशानियां होती हैं। वो लोग मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन पैसा बचा नहीं पाते। पैसा आता तो है, लेकिन पैसों की सेविंग नहीं हो पाती है। पैसा आता तो है, लेकिन एक बड़ा घर, बड़ी गाड़ी वो ले नहीं पाते। छोटी गाड़ी है तो छोटे से ही जिंदगी भर काम चलता रहता है। कहने का मतलब है कि मेष राशि वाले कई लोग अपनी जिंदगी में बहुत तेजी से उन्नति नहीं कर पाते हैं। तो बंधुओं, अगर आपके साथ भी यही सब कुछ परेशानियां हैं तो इस वीडियो के आखिर में हमने आपके लिए कुछ उपाय और कुछ सुझाव बताए हैं। आप उनको करके देखिए, यकीनन आपको लाभ ज़रूर होगा। बंधुओं, जितना हो सके इस वीडियो को आप मेष राशि वाले लोगों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर ज़रूर शेयर करें। आपके एक शेयर से किसी की ज़िंदगी बन सकती है, किसी की ज़िंदगी बदल सकती है। बंधुओं, अगर आप मेष राशि के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। बंधुओं, अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानियां हैं तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ज्योतिष भाग्य नहीं बदलता, बल्कि कर्म पथ बताता है और सही कर्म से भाग्य को बदला जा सकता है, इसमें कोई संदेह नहीं है। ज्योतिष विद्या और आपका राशिफल आपको सही समय पर सही कार्य करने के बारे में ज्ञान देते हैं, ताकि आप सर्वाधिक लाभ उठा सकें। जिन वस्तुओं और घटनाओं की ईश्वर अनुमति नहीं देता है, उनको ना तो आप बदल सकते हैं और ना ही कोई और। फाइनेंस की बात करें तो आपके लिए धन भाव के स्वामी शुक्र बनते हैं, जो कि वर्ष की शुरुआत में आपकी राशि से कर्म भाव में विराजमान हैं। शुक्र वैसे भी लाभ के कारक माने जाते हैं। ऐसे में आपके लिए फाइनेंस राशिफल काफी अच्छे संकेत कर रहा है। फाइनेंस राशिफल के अनुसार वर्ष की शुरुआत में केतु का भाग्य स्थान में शनि, गुरु, बुध व सूर्य के साथ होना आपके लिए धन प्राप्ति के संकेत कर रहा है।
केतु के प्रभाव से आपको गुप्त धन मिल सकता है। अतीत में किए गए निवेश से भी अचानक आपको लाभ मिल सकता है। समय की नज़ाकत को देखते हुए अच्छे से रिसर्च कर बाजार के उतार चढ़ावों को मद्देनजर रखते हुए शेयर मार्केट में पैसा लगाकर भी देखें। अनुकूल परिणाम मिलने की संभावनाएं दिखाई दे रही हैं। हालांकि समय के साथ साथ 2020 में होने वाले ग्रह गोचर का प्रभाव भी आपकी आर्थिक दशा पर पड़ेगा। वर्ष की पहली तिमाही आपके लिए फाइनेंशियली काफी अच्छे संकेत कर रही है। इस समय आप लाभ में रह सकते हैं। वेतन में वृद्धि की उम्मीद लंबे समय से कर रहे हैं तो इस समय आपको सफलता मिल सकती है। नई जॉब भी आकर्षक ऑफर के साथ आपको मिल सकती है। आपको बता दें कि इस समय धन भाव के स्वामी शुक्र उच्च होकर बारहवें घर में रहेंगे, जो कि आपके लिए धन निवेश के अवसर लेकर आएंगे। ये निवेश आपके लिए लाभकारी रह सकता है। इस समय सुख सुविधाओं पर आप धन खर्च कर सकते हैं। मई माह में शनि व गुरु की चाल में बदलाव होगा। इन ग्रहों के वक्री प्रभाव से आपको थोड़ा सचेत रहने की आवश्यकता रहेगी। सेविंग करने में आपको परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। सितंबर तक अपने खर्चों पर थोड़ा नियंत्रण बनाए रखें। शनि व गुरु के मार्गी होने से आपके लिए फिर से अच्छे योग बनेंगे और आपकी आर्थिक स्थिति और भी मजबूत होगी। सितंबर माह में ही राहु आपके धन भाव में आ जाएंगे। इस समय आपको धन निवेश संबंधी निर्णय थोड़ा सोच समझकर लेने की आवश्यकता रहेगी। बाहरी परियोजनाओं में निवेश से आपको लाभ भी मिल सकता है। कुल मिलाकर वर्षांत तक आप आर्थिक रूप से स्वयं को मजबूत स्थिति में देख सकते हैं। भविष्यफल अक्टूबर 2020 से दिसंबर 2020। 2020 के इन महीनों में मेष राशि के जातक व जातिकाओं को अपने अर्थ लाभ को और अच्छा बनाने हेतु कई घंटों तक अतिरिक्त काम करने की जरूरत होगी। हालांकि आय के साथ कुछ निर्माण व उत्पादन के कामों में व्यय भी होता रहेगा, जिससे आपकी अधिकांश पूंजी खिसकती रहेगी। इसे आप निजी समस्या के तौर पर देखते रहेंगे, जिससे आपको किसी वित्तीय संस्था से धन के सहयोग हेतु आवेदन देना पड़ेगा। हालांकि शुभ ग्रहीय गोचर अपने आपके कामों को रुकने नहीं देगा, जिससे आपका मान सम्मान बना हुआ रहेगा। हालांकि सेवा व व्यवसाय तथा उत्पादन के क्षेत्रों में आपका लाभ पहले जैसा बना हुआ रहेगा, किंतु धन व्यय की अधिक बलवती स्थिति बनती हुई नजर आती रहेगी, क्योंकि धन भावगत राहु का संचरण धन हानि व धन के संबंधों में विवादों की संभावनाओं को बनाता रहेगा।
इस संदर्भ में यह कहना है कि आप अपने किसी अचल संपत्ति व पैतृक संपत्ति व संग्रहित धन के बारे में ज़्यादा सतर्क रहेंगे तो आपको अच्छा लाभ मिलता हुआ रहेगा। भविष्यफल जुलाई 2020 से सितंबर 2020। 2020 के इन महीनों में मेष राशि के जातक व जातिकाओं को उम्मीद से कहीं अच्छे लाभ की स्थिति बनी हुई रहेगी, क्योंकि लाभ भावगत बुध व शुक्र का संबंध जुलाई से सितंबर के महीने में होने से आपके धन व समृद्धि के बढ़ने के आसार बने हुए रहेंगे। क्योंकि लाभ भावगत बुध व शुक्र का संबंध जुलाई से सितंबर के महीने में होने से आपके धन व समृद्धि के बढ़ने के आसार बने हुए रहेंगे। इन माह में उधार दिया गया धन भी आपके हाथ में पुनः आने वाला रहेगा। इस दौरान आपको अपने पूरे विवेक के साथ चलने की जरूरत बनी हुई रहेगी, क्योंकि पीछे से 20 सितंबर को मृगशिरा नक्षत्र के दूसरे चरण वृष राशिगत राहु आपकी समस्या को हल होने से रोकते रहेंगे, जिसके कारण आपके धन के अपव्यय होने की संभावनाएं रहेंगी, क्योंकि धन भावगत राहु का गोचर पीड़ाएं पैदा करने के संकेत कर रहा है। अतः देश काल परिस्थिति को विचार कर ही कोई निर्णय लें तो हानि से दूर रहेंगे, क्योंकि शुभ करने वाले ग्रहों की स्थिति भी बनी हुई रहेगी, जिससे आपको शुभ फल प्राप्त होते रहेंगे। कुल मिलाकर आपको अपने आत्मविश्वास व सोच को कमजोर नहीं होने देना है। सकारात्मक सोच आपके लिए पतवार की तरह काम करेगी। भविष्यफल अप्रैल 2020 से जून 2020। 2020 के इन महीनों में अर्थ लाभ के कई अवसर बनने व बिगड़ने की संभावनाएं बनी रहेंगी। हालांकि आपके अधिकांश धन का भाग व्यावसायिक संस्थाओं के निर्माण व दुरुस्ती में व्यय होता रहेगा। आप रचनात्मकता के शिखर पर होते रहते हुए आय की संभावनाओं को धरातल पर उतारने में लगे हुए रहेंगे। आपके उत्साह व जोश में कमी नहीं रहेगी। 2020 के इन महीनों में मेष राशि के जातकों का आत्मविश्वास भी सुदृढ़ बना हुआ रहेगा। किसी संस्था के मध्य कार्य व सेवाओं की अवधि समझौतों पर सहमति बनने के आसार रहेंगे, जिससे आगामी समय में वित्तीय लाभ की स्थिति और अच्छी रहेगी। हालांकि इन माह में आय के साथ व्यय की भी स्थिति अच्छी रहेगी। आप धन की आवक से उतना प्रसन्न व संतुष्ट नहीं रह पाएंगे, क्योंकि लाभेश में वर्ष 2020 में शुभ ग्रह गोचर का अभाव सा झलकता रहेगा। कर्म भावगत गुरु का गोचर कई मायने में आपको सुदृढ़ बनाने वाला रहेगा, यानी काम अच्छा रहेगा तो धन मिलना भी तय है। इन महीनों में धन हेतु आपको दूर दराज के क्षेत्रों या देशों में यात्रा करनी पड़ेगी। आपको बताने जा रहे हैं मेष राशि के कुछ सटीक उपायों के बारे में।
मेष राशि वालों के स्वामी मंगल हैं, इसलिए आपको हनुमान जी की पूजा आराधना अवश्य करनी चाहिए। हनुमान मंदिर जाकर उनके कंधे पर लाल सिंदूर लगाएं और उस सिंदूर को अपने मस्तिष्क पर तिलक के रूप में लगाएं। इससे आपके जीवन में शत्रुओं का नाश होगा, आपको जीवन के हर क्षेत्र में सफलता हासिल होगी और आपके जीवन में आ रही कोई भी समस्या, यदि आपके परिवार के लोग आपके खिलाफ कोई षड्यंत्र रच रहे हैं तो वे अपने मंसूबों में नाकामयाब रहेंगे। लाल रंग के रुमाल को या लाल वस्त्र को आप कोई भी विशेष कार्य यानी आप कोई नया कार्य शुरू करना चाह रहे हैं, कोई लोकार्पण कार्य में जा रहे हैं, कोई नया कार्य, नया शिलान्यास या व्यापार व्यवसाय को बढ़ाना है, कोई भी इस तरह का काम करना है तो लाल रंग के कपड़ों का इस्तेमाल करें या फिर लाल रंग के रुमाल को लेकर आप जाते हैं तो आपके जीवन में वो कार्य बिना बाधा के पूर्ण होता है और आपको अच्छी सफलता उस कार्य में देखने को मिलती है। धुलर और आंवले के वृक्ष को अपने घर के दक्षिण स्थान में लगाएं और रोज उन्हें सींचें ताकि आपके जीवन में वो जैसे जैसे पेड़ बढ़ेंगे आपके जीवन में आर्थिक संपन्नता आएगी, आपके पैसे की समस्या दूर होकर मजबूत होगी। आपको परद के राम दरबार को अपने मंदिर में स्थापित करना चाहिए। रोज राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। इससे आपके जीवन में आ रही हर समस्या से आपको मुक्ति मिलेगी और आपकी पारिवारिक माहौल बहुत अच्छा रहेगा। आपके जीवन में संपन्नता की स्थिति बढ़ेगी और धन लाभ आपको प्राप्त होगा। तो बंधुओं, ये था बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो मेष राशि के लिए। जितना हो सके इस वीडियो को मेष राशि वाले लोगों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर जरूर शेयर करें। अगर आप मेष राशि के और भी वीडियोस पाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। अगर आपके जीवन में किसी भी तरह की कोई भी परेशानियां हैं तो कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर ज़रूर बताएं।